Hello good morning friend, welcome to my YouTube channel exam अध्ययन। अभी हम महात्मा गांधी के बारे में पढ़ रहे हैं। इनका एक स्टेटमेंट है कि be the change you want to see in the world, यानी खुद वो बदलाव बनो जो आप दुनिया में देखना चाहते हो। खुद वो बदलाव बनो जो आप दुनिया में देखना चाहते हो। कई इस पे कई टाइप की स्टोरी बनी हुई है और गांधी जी ने एक और बताया भी है कैसे कुछ बदलाव के संबंध में। तो डायरेक्ट क्वेश्चनों पे आते हैं। 2014 से 18 के बीच में क्वेश्चन पूछे गए, जैसे गांधी जी के अनुसार सत्याग्रह का क्या मतलब होता है, नैतिक शिक्षा क्या है, इनकी प्रसिद्ध पुस्तक क्या है, सर्वोदय का मतलब क्या होता है, 11 वचनों में से 6 वचनों का उल्लेख करें, अहिंसा क्या होती है गांधी जी के अनुसार, विकेंद्रीकरण के बारे में बताइए, ट्रस्टीशिप के बारे में बताइए, और नैतिक बिंदु और गांधी के अनुसार, गांधी जी के अनुसार, तो उनके बारे में बताइए, है ना। तो डायरेक्ट आते हैं यहाँ पे महात्मा गांधी जी के बारे में देखते हैं कि महात्मा गांधी जी एक महान राजनीतिज्ञ, विचारक एवं दूरदर्शी थे। क्या थे? महान राजनीतिज्ञ थे, बिल्कुल सही बात है, विचारक और दूरदर्शी थे, जिनके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय आदि विचार वर्तमान में अत्यधिक प्रासंगिक हैं। क्या है, एक लाइन लिखना है इंट्रोडक्शन में कि महात्मा गांधी एक महान राजनीतिज्ञ, विचारक अथवा दूरदर्शी थे, जिनके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय आदि विचार वर्तमान में अत्यधिक प्रासंगिक हैं। जैसे कि अभी पढ़े हुए हैं सामान्य जानकारी, ऐसे महात्मा गांधी जी के बारे में देखते हैं कि इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर गुजरात में जन्म होता है। बचपन का नाम मोहनदास करमचंद गांधी होता है। पूरा नाम, पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतलीबाई। जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को, पिता का नाम, पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी, पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतलीबाई। शिक्षा उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा राजकोट से प्रारंभ की थी और इंग्लैंड में जाके बैरिस्टर की पढ़ाई की थी। आगे जाके देखते हैं, पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी होता है। अठारह सौ तिरानवे में अफ्रीका चले गए थे और अठारह सौ तेरह से उन्नीस सौ चौदह तक अफ्रीका में रहते हैं। 9 जनवरी 1915 को भारत में प्रवेश किया था उन्होंने, इसलिए 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है। मृत्यु 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को नाथूराम गोडसे के द्वारा गोली मारकर के हत्या कर दी गई थी। संस्थान नेटाल इंडियन कांग्रेस अठारह सौ चौरानवे में साउथ अफ्रीका में बनाई थी। फिनिक्स आश्रम 1904 में साउथ अफ्रीका में बनाया। साबरमती आश्रम हम जानते हैं 1915 में भारत में बनाया गया है। देखो दोबारा से देखते हैं इसके बारे में। महात्मा गांधी जी एक महान राजनीतिक विचारक अथवा एक दार्शनिक दूरदर्शी थे, जिनकी राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय आदि विचार वर्तमान में बहुत अधिक प्रासंगिक हैं। जन्म इनका 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर पोरबंदर गुजरात में। इनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी, पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतलीबाई होता है। शिक्षा के बारे में बात करते हैं, इनकी प्राथमिक शिक्षा राजकोट में होती है, उच्च शिक्षा इंग्लैंड बैरिस्टर में, इंग्लैंड में बैरिस्टर ये पढ़ाई करते हैं। पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी होता है। अठारह सौ तिरानवे अफ्रीका चले जाते हैं। अठारह सौ तिरानवे से लगा करके 1913 तक, 1914 तक अफ्रीका में रहते हैं। 9 जनवरी 1915 में भारत में आते हैं। इसी के उपलक्ष्य में प्रवासी दिवस मनाया जाता है। तीस जनवरी अड़तालीस में उनकी मृत्यु हो जाती है। संस्थान नेटाल इंडिया कांग्रेस, फिनिक्स आश्रम, साबरमती आश्रम इनके आश्रम होते हैं। पत्र के बारे में यंग इंडिया, हरिजन पत्र का नाम के पत्र होते हैं। पुस्तकों के बारे में बात की जाती है, दो पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट है, सत्य के साथ मेरे प्रयोग और Hind Swaraj, experiment with my truth उन्नीस सौ उनतीस में लिखी गई थी। आत्मकथा एक प्रकार से, और मूल रूप से गुजराती भाषा में इनका अंग्रेजी में अनुवाद जो महादेव देसाई जी ने किया है, ट्रांसलेशन इसका। सत्य के साथ मेरे एक्सपेरिमेंट विथ my truth उन्नीस सौ उनतीस में आत्मकथा है, मूल रूप से गुजराती भाषा में महादेव देसाई ने अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया इनको। हिंद स्वराज उन्नीस सौ अड़तीस में लिखी गई गांधी जी के राजनीतिक विचार से संबंधित किताबें गई है। प्रभाव जैन धर्म से हिंसा की शिक्षा ली है। लियो, लियो टॉलस्टॉय नाम की एक पुस्तक है जिसमें war walk war and peace है ना, ब्रेड लेबर पर लिखे। उपाधियां सुभाष चंद्र बोस जी ने इनको राष्ट्रपिता कहा है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने इनको महात्मा कहा है। महात्मा गांधी के दर्शनों के बारे में बात करते हैं अपन, तो इनके जो दर्शन होते हैं सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, ऐसे बहुत सारे विचार हैं। सामाजिक के बारे में देखा जाए, बड़ व्यवस्था के समर्थक थे, जाति प्रथा के विरोधी थे, महिलाओं के समान अधिकार के बारे में बात करते थे, बाल विवाह का विरोध किया, विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया था उन्होंने, पश्चिमी सभ्यता का विरोध किया था, दहेज प्रथा का विरोध किया था, सर्वोदय के बारे में बताया गया, सांप्रदायिक एकता के बारे में इन्होंने बात की है, सर्वधर्म समभाव के बारे में बताया गया। देखो सामाजिक दर्शन के बारे में बात किया है तो बड़ व्यवस्था का इन्होंने समर्थन किया है, ठीक है, जाति प्रथा का विरोध किया है, महिलाओं के समान अधिकारों के बारे में बात की है, बाल विवाह का विरोध किया है, विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया है इन्होंने, पश्चिमी सभ्यता का विरोध किया है, दहेज प्रथा का विरोध किया है, सर्वोदय के बारे में बताया गया है, सांप्रदायिक एकता का अपन समर्थन किया और सर्वधर्म समभाव का।
आर्थिक के बारे में कुटीर उद्योगों के समर्थक थे, ये छोटे छोटे उद्योग, बड़े उद्योगों का उन्होंने विरोध किया था। ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया, ग्राम स्वराज की अवधारणा के बारे में बताया, विकेंद्रीकरण के बारे में बताया। राजनीति के बारे में सत्याग्रह का बहुत, इनका बहुत बड़ा हथियार हुआ करता था। कल्याणकारी राज्य के बारे में बताया गया, स्वराज राज्य विहीन समाज के बारे में बताया गया, संसदीय लोकतंत्र के बारे में, राम राज्य के बारे में। धार्मिक अन्य में देखा शिक्षा, पंचव्रत, साधन साक्ष्य सिद्धांत, हृदय परिवर्तन, संस्कृति प्रेमी थे, है ना, प्रकृति प्रेमी थे, और सात पाप, समाजवाद, सर्वोच्च सुख, ग्यारह वचन, इनके अन्य सिद्धांत हैं। एक एक से देखते हैं, सामाजिक दर्शन से शुरुआत करते हैं। महात्मा गांधी का सामाजिक दर्शन अत्यधिक व्यापक है। सामाजिक दर्शन क्या है? अत्यधिक व्यापक है। सबसे पहले अपन वर्ण व्यवस्था के बारे में बात करते हैं कि वर्ण व्यवस्था की क्या थे, समर्थक थे। वर्ण व्यवस्था को श्रम विभाजन की प्रणाली इन्होंने माना है, जिसमें अस्पृश्यता और जाति प्रथा का उन्होंने विरोध किया है। देखो, वर्ण व्यवस्था के समर्थक थे। वर्ण व्यवस्था को सामाजिक विभाजन या श्रम विभाजन की इन्होंने प्रणाली माना है और अस्पृश्यता और जाति व्यवस्था का इन्होंने विरोध किया है। जाति प्रथा का विरोध, हरिजन सेवा या अस्पृश्यता अंत हेतु अहिंसा का मार्ग, हरिजन सेवा और अस्पृश्यता अंत हेतु अहिंसा का मार्ग। महिलाओं के बारे में स्त्री पुरुष समानता का समर्थन, पर्दा प्रथा का विरोध, स्त्री मताधिकार का समर्थन और विधवा विवाह का समर्थन। क्या क्या है? स्त्री पुरुष समानता का समर्थन, स्त्री पुरुष समानता का समर्थन, पर्दा प्रथा का विरोध, स्त्री मताधिकार का समर्थन, विधवा पुनर्विवाह का उन्होंने समर्थन किया है। बाल विवाह को अमानवीय अनैतिक माना है, दहेज प्रथा का इन्होंने विरोध किया है। बाल विवाह को क्या है? अमानवीय और अनैतिक माना है, दहेज प्रथा का इन्होंने विरोध किया है। सांप्रदायिक हिंदू मुस्लिम एकता का समर्थन, 1924 में हिंदू मुस्लिम एकता हेतु 21 दिन का उपवास किया था। 1932 में भी सांप्रदायिक अवार्ड के विरुद्ध आमरण अनशन पर बैठे, दंगों को इन्होंने रोकने के लिए कार्य किया था। पश्चिमी सभ्यता की भौतिकवादी प्रगति का विरोध यानी उपभोक्तावाद का विरोधी थे और आध्यात्मिक आचरण और सरल जीवन उच्च विचार का समर्थन करते थे। सर्वोदय के बारे में, इनका जो सर्वोदय के बारे में बात की जाती है तो इसका जो आधार होता है जॉन रस्किन की पुस्तक है अनटू this last 1860 में लिखी गई थी, वहां से इन्होंने अवधारणा को एडेप्ट किया है। इसका मतलब होता है कि सर्वोदय का सबका उत्थान यानी समता और वर्ग सहयोग पर आधारित समाज, समता और वर्ग सहयोग पर आधारित समाज। विशेषता क्या है इसकी कि गांधी के अलावा विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, मसरूवाला, ये सभी महान व्यक्तित्व थे, इनके द्वारा भी सर्वोदय के विचारक को माना गया है। प्रत्येक व्यक्ति और उसके कर्मों को समान महत्व होना चाहिए, मानव का बौद्धिक एवं व्यावसायिक विकास होना चाहिए और नैतिकता त्याग, सदाचार, अहिंसा, प्रेम जैसे गुणों का विकास होना चाहिए। मानवीय मशीनीकरण के स्थान पर कुटीर उद्योग आना चाहिए। गांधी ने आर्थिक सामाजिक विषमता के समाधान हेतु सर्वोदय का मार्ग बताया है, जिसे वर्तमान परिस्थितियों के अनुकूल बनाकर प्रसारित करना चाहिए। देखो क्या है सर्वोदय, इसका आधार क्या है? जॉन रस्किन की पुस्तक अनटू this last अठारह साठ में लिखी गई। सर्वोदय का अर्थ क्या है कि सबका उत्थान अर्थात समता वर्ग सहयोग पर आधारित समाज। सर्वोदय की विशेषताएं कि गांधी के अलावा विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, मसरूवाला आदि जो व्यक्तित्व हैं, महान व्यक्तित्व हैं, सर्वोदय विचारक थे ये। प्रत्येक व्यक्ति और सभी उसके सभी कामों को समान महत्व मिलना चाहिए। मानव का बौद्धिक एवं व्यावसायिक विकास होना चाहिए। नैतिकता, त्याग, सदाचार, अहिंसा, प्रेम जैसे गुणों का विकास होना चाहिए। मशीनीकरण के स्थान पर कुटीर उद्योग होना चाहिए। गांधी ने आर्थिक सामाजिक विषमता के समाधान हेतु सर्वोदय का मार्ग बताया है। इसका आर्थिक सामाजिक विषमता के स्थान पर सर्वोदय का मार्ग बताया है, जिसे वर्तमान परिस्थितियों के अनुकूल बना करके प्रसारित करना चाहिए। अब आगे आर्थिक दर्शन के बारे में चलते हैं। महात्मा गांधी ने आर्थिक विकास हेतु बहुत सारे विचार दिए हैं, जैसे कि देखते हैं कि बड़े उद्योगों के स्थान पर कुटीर उद्योगों के बारे में बोला है। मशीनीकरण का विरोध, क्योंकि मशीन लगाएंगे तो क्या है, बेरोजगारी बढ़ जाएगी, रोजगार छीन लेंगे, इसलिए मशीनीकरण का विरोध किया था, है ना। और बड़े उद्योगों में भी क्या रहता है कि छोटे छोटे उद्योग खत्म कर हो जाएंगे, बेरोजगारी बढ़ जाएगी, इसलिए बड़े उद्योगों के स्थान पर कुटीर उद्योगों के बारे में बोला। और उसी की बिहाफ पर मशीनीकरण का विरोध, उत्पादन के साधनों का विकेंद्रीकरण होना चाहिए, है ना, यानी ग्राम स्वराज्य की अवधारणा पर बल दिया। उत्पादन के जो साधन है उनको ग्राम लेवल से होना चाहिए उनको। आर्थिक नीतियां ग्रामों को केंद्र में रखकर बनाए जाना चाहिए, है ना, आर्थिक नीतियां। और सर्वोदय के माध्यम से समान कार्य हेतु समान वेतन मिलना चाहिए। आर्टिकल 44 भी बोलता है चीज, सॉरी माफ चाहता हूँ, सर्वोदय के माध्यम से समान कार्य हेतु समान वेतन। वर्तमान में भारतीय अर्थव्यवस्था व विश्व अर्थव्यवस्था के उन्नयन और विकास हेतु गांधी की आर्थिक विकेंद्रीकरण सहायक होगा। वर्तमान में भारतीय अर्थव्यवस्था और विश्व अर्थव्यवस्था के उन्नयन विकास हेतु गांधी की आर्थिक विकेंद्रीकरण सहायक होगा। देखो दोबारा से देखते हैं एक बार आर्थिक दर्शन में कि महात्मा गांधी ने आर्थिक विकास हेतु निम्नलिखित विचार प्रस्तुत किए हैं। बड़े उद्योगों के स्थान पर कुटीर उद्योग, मशीनीकरण का विरोध किया है, उन्होंने उत्पादन के साधनों का विकेंद्रीकरण पर बल दिया है, यानी इन्होंने कहा है कि ग्राम स्वराज्य की अवधारणा पर बल दिया है। आर्थिक नीतियां ग्रामों को केंद्र में रखकर बनाए, बनाई जाना चाहिए और सर्वोदय के माध्यम से बोला कि समान कार्य के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। तो इस प्रकार से भारतीय अर्थव्यवस्था और विश्व अर्थव्यवस्था के उन्नयन भारतीय अर्थव्यवस्था, विश्व अर्थव्यवस्था के उन्नयन और विकास हेतु गांधी के आर्थिक विकेंद्रीकरण बहुत सहायक होगा। नेक्स्ट आता है ट्रस्टीशिप या संरक्षता या न्यासता का सिद्धांत। ट्रस्टीशिप महात्मा गांधी गांधी द्वारा दी गई सामाजिक आर्थिक अवधारणा है। सामाजिक और आर्थिक अवधारणा है ट्रस्टीशिप। देखो, पूंजीपति को जो पूंजीपति होते हैं उनको स्वयं को पूंजी का स्वामी न समझकर ट्रस्टी समझना चाहिए। जो पूंजीपति लोग उनके पास बहुत सारा पैसा होता है, उद्योगपति वगैरह होते हैं, तो उनके पास बहुत सारी संपत्ति होती है, तो उनका कहना है कि स्वयं को संपत्ति का स्वामी न समझकर उनको ट्रस्टी समझना चाहिए। धनी व्यक्तियों को अपनी अधिशेष संपत्ति का प्रयोग समाज के हित हेतु करना चाहिए। विशेषता क्या हो जाएगी, संपत्ति पर समाज का अधिकार होना चाहिए। पूंजी का न्यायोचित वितरण हृदय परिवर्तन के आधार पर ही हो सकता है। भाई जिसका हृदय परिवर्तन नहीं है वो कैसे इसका वितरण कर सकता है। इस हेतु व्यक्ति का नैतिक स्तर ऊंचा होना चाहिए। वर्तमान में इस सिद्धांत का प्रयोग करके सामाजिक आर्थिक असमानता, भुखमरी आदि को खत्म किया जा सकता है। हालांकि इसे संशोधित और प्रसारित करने की आवश्यकता है। एक बार दोबारा देखते हैं। ट्रस्टीशिप महात्मा गांधी द्वारा दी गई एक सामाजिक आर्थिक अवधारणा है। पूंजीपति को स्वयं का संपत्ति का स्वामी न समझ करके उसको ट्रस्टी समझना चाहिए। धनी व्यक्तियों को अपनी अधिशेष संपत्ति को समाज के हित हेतु प्रयोग करना चाहिए। विशेषता क्या हो जाएगी इसकी कि संपत्ति पर समाज का अधिकार होना चाहिए। पूंजी का न्यायोचित वितरण हृदय परिवर्तन के आधार पर होना चाहिए। इस हेतु व्यक्ति का नैतिक स्तर ऊंचा होना चाहिए। निष्कर्ष क्या निकलता है कि वर्तमान में इस सिद्धांत का प्रयोग करके आर्थिक असमानता, भुखमरी इत्यादि को खत्म किया जा सकता है। हालांकि इसे संशोधित और प्रसारित करने की आवश्यकता है। महात्मा गांधी के राजनीतिक दर्शन के बारे में चलते हैं। सत्याग्रह सबसे पहले आते हैं। देखो, सत्याग्रह का है गांधी का, गांधी जी का दर्शन का केंद्र है। गांधी जी के दर्शन का केंद्र है सत्याग्रह, जिसके चारों उनके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक ये सारे विचार क्या पोषित होते हैं। सत्याग्रह गांधी जी का एक केंद्रीय दर्शन है जिसके चारों राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक ये सारे विचार पोषित होते हैं। सत्याग्रह का मतलब होता है कि सत्य के प्रति आग्रह, यानी जब तक सत्य उपलब्ध न हो तब तक अपनी मांग पर डटे रहो, अहिंसक तरीके से डटे रहो। यानी सत्याग्रह का मतलब क्या होता है कि सत्य के प्रति आग्रह, यानी जब तक सत्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक अहिंसक तरीका से अपने उस मांग पर डटे रहो। इनका इन्होंने प्रयोग भी किया है, जैसे कि प्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया था इन्होंने, भारत में चंपारण, खेड़ा, सविनय अवज्ञा आंदोलन, इन सब में सत्याग्रह का उन्होंने प्रयोग किया है।
इन द्वारा देखते हैं इनको। सत्याग्रह क्या गांधी जी की दर्शन का मुख्य केंद्र रहेगा, जिसके चारों ओर राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक के सारे विचार पोषित होते हैं। सत्याग्रह का मतलब होता है कि सत्य के प्रति आग्रह, यानी जब तक सत्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक अपनी मांग पर अहिंसक तरीका से डटे रहना है। प्रमुख प्रयोगों के बारे में बात की जाती है। प्रथम प्रयोग उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में किया था, भारत में भी चंपारण में किया था उन्होंने नील की खेती के लिए, खेड़ा में किया था, असहयोग आंदोलन वगैरह, सविनय अवज्ञा आंदोलन, कई अनेक आंदोलन में सत्याग्रह का प्रयोग किया था। यानी सत्याग्रह के लिए तकनीक है कि भाई सबसे पहले क्या है, स्वेच्छा से त्याग कर दो, सविनय अवज्ञा, असहयोग, अनशन करो, लास्ट में फिर हड़ताल पर बैठो। स्वेच्छा से त्याग कर दो पहले तो, सविनय अवज्ञा चलाओ, असहयोग, अनशन पर बैठे आओ, पर हड़ताल। तो इसकी चार पांच टेक्निक होती हैं। कल्याणकारी राज्य के बारे में कि राजनीति राष्ट्र हित हित होना चाहिए, ना कि अपने पर्सनल हित में, व्यक्तिगत हित में। कल्याणकारी राज्य के लिए बोला है कि राजनीति राष्ट्र हित में होनी चाहिए, ना कि व्यक्तिगत हित में। प्रत्येक राष्ट्र को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की स्थापना करने वाली कल्याणकारी योजना अपनानी चाहिए, जिससे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की स्थापना हो सके। ऐसी योजना बनानी चाहिए और इसे संविधान की नीति निर्देशित तत्वों में आराम से देखा जा सकता है। जो भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लगाकर इक्यावन तक कल्याणकारी राज्य नीति निर्देशित तत्व में इनको आराम से देखा जा सकता है। स्वराज के बारे में गांधी जी ने स्वराज का वर्णन अपनी पुस्तक हिंद स्वराज में उन्नीस सौ अड़तीस में जो इनकी एक किताब लिखी थी, राजनीति से संबंधित किताब है, तो स्वराज के बारे में बहुत अच्छे से समझाया गया है। स्वराज का मतलब होता है स्व प्रशासन, खुद का प्रशासन। गांधी जी के अनुसार जीवन में प्रत्येक आयाम में स्वयं प्रशासन ही, स्व प्रशासन ही स्वराज है। राज्य पर विचार, view of the state, view on the state. राज्य संबंधी विचार दार्शनिक अराजकवादी थे। इनके अनुसार क्या है, राज्य का मूल क्या है, हिंसा है। राज्य व्यक्ति की स्वतंत्रता पर पाबंदी लगाता है। गांधी जी ने राज्य के स्थान पर आत्म अनुशासन, आत्मसंयम और स्वराज्य अपनाने पर बल दिया है। राज्य विहीन समाज, स्टेट लेस सोसाइटी। समाज के प्रत्येक व्यक्ति का अपना स्वयं का शासन होगा। स्टेट विहीन समाज में क्या है, समाज के प्रत्येक व्यक्ति का अपना स्वयं का शासन होगा। प्रत्येक गांव में प्रजातंत्रात्मक पंचायत होगी। समाज के प्रत्येक व्यक्ति का अपना स्वयं का शासन होगा। प्रत्येक गांव में प्रजातंत्र तंत्रात्मक पंचायत होगी। प्रत्येक गांव स्वावलंबी होगा। भारी उद्योग, बड़े नगर और पुलिस नहीं होगी वहां पे। शासन और समाज का आधार अहिंसा और सत्य होगा। प्रत्येक वंशी व्यक्ति अहिंसा, सत्य और नैतिकता के मार्ग का पालन करेगा।
अन्य में क्या है? संसदीय लोकतंत्र में असहमति होगी। संसदीय लोकतंत्र में क्या होगी? असहमति। अहिंसक राष्ट्रवाद के समर्थक, गांधी व्यक्ति की व्यक्तिगत राजनीतिक, आर्थिक, आध्यात्मिक स्वतंत्रता के प्रबल समर्थक हैं। संसदीय लोकतंत्र में असहमति, अहिंसक राष्ट्रवाद के समर्थक और गांधी व्यक्ति की व्यक्तिगत राजनीतिक, आर्थिक, आध्यात्मिक स्वतंत्रता के प्रबल समर्थक थे। धार्मिक दर्शन पर आते हैं कि धर्म और राजनीति को अलग नहीं किया जा सकता है। इनका कहना था कि धर्म और राजनीति को अलग अलग नहीं किया जा सकता है। जैसा कि व्यवहारिक तौर पर भी भारत अपने राष्ट्र में देखते हैं कि धर्म और राजनीति हमेशा चलते ही हैं। इनका एक बहुत गहरा संबंध है। इस सर्वव्यापी ईश्वर में विश्वास करते थे, जो ईश्वर सब जगह पर व्याप्त है उस ऐसे ईश्वर में विश्वास करते थे। धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित एक नैतिक जीवन पद्धति है। देखो, धर्म और राजनीति को अलग नहीं किया जा सकता है। वे सर्वव्यापी ईश्वर में विश्वास रखते थे। धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित एक नैतिक जीवन पद्धति है। धर्म प्रेम और सौंदर्य का प्रतीक है। गांधी जी के अनुसार धर्म, धार्मिक दर्शन क्या है कि धर्म और राजनीति को अलग नहीं किया जा सकता है। वे सर्वव्यापी, जो ईश्वर सब जगह व्याप्त है, ऐसे ईश्वर में विश्वास रखते थे। धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित, सत्य और अहिंसा पर आधारित एक नैतिक जीवन पद्धति है। धर्म प्रेम और सौंदर्य का प्रतीक है। शिक्षा के बारे में देखते हैं कि शिक्षा का आधार क्या है, आध्यात्मिक है, आत्मज्ञान पर बल देते हैं वो, सत्य और असत्य की भेद बताने वाली शिक्षा है, व्यक्तियों में समाज सेवा के गुणों का विकास करते हैं। शिक्षा कैसी थी इनकी? आध्यात्मिक, आत्मज्ञान पर बल देंगे, सत्य और सत्य का भेद बताने वाली शिक्षा व्यक्तियों में सामाजिक सेवा के गुणों का विकास करती है। नैतिक दर्शन पर आ जाते हैं। नैतिक दर्शन पर साधन साक्ष्य सिद्धांत पर बात करते हैं कि लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु सही साधनों को अपनाना पड़ेगा। लक्ष्यों की प्राप्ति करने के लिए भाई सही साधनों को अपनाना ही पड़ेगा। और साधन कितना भी अच्छा हो, साधन साध्य कितना भी अच्छा हो, साधन से अच्छा नहीं बन सकता है। विकेंद्रीकरण के बारे में बात करते हैं महात्मा गांधी जी के अनुसार। देखो, महात्मा गांधी समग्र आर्थिक विकास और ग्राम स्वराज्य के, समग्र आर्थिक विकास और ग्राम स्वराज्य के स्थायी विकास में विश्वास करते थे। महात्मा गांधी समग्र आर्थिक विकास और ग्राम स्वराज्य के स्थायी विकास में विश्वास करते थे। महात्मा गांधी राजनीतिक आर्थिक व्यवस्थाओं के विकेंद्रीकरण को शोषण का मूल कारण मानते थे। महात्मा गांधी ने अहिंसक समाज की रचना के लिए विकेंद्रीकरण पर बल दिया है, जहाँ उत्पादन के साधन विकेंद्रित हो जाते हैं। इन सब के लिए गांधीवादी विचार में ग्राम स्वराज और पंचायती राज सही कदम दिखाई पड़ता है। इनके अनुसार आय का वितरण समाज के सभी लोगों में समान रूप से होना चाहिए। वे ग्राम स्वराज को ऐसे पूर्ण प्रजातंत्र बनाना चाहते थे जो अपने आप में स्वावलंबी, जिसे पूर्ण हो और आवश्यकता के अनुसार दूसरों पर निर्भर नहीं रहना पड़े। गांधी जी के अनुसार गाँव अपने ज़िले के प्रतिनिधियों का चुनाव करेंगे, जिला अपने प्रांत के प्रशासक का नियुक्त करेगा और प्रांत का प्रशासक राष्ट्रपति का चुनाव करेगा, जो देश का हेड होगा। इस प्रकार से ग्राम की अवधारणा है। महात्मा गांधी के अनुसार गाँव को केंद्र में रख करके भारत का निर्माण होगा, वह शहर प्रधान भारत की अपेक्षा बहुत मज़बूत होगा। महात्मा गांधी मशीनों के विरुद्ध थे, क्योंकि उनका मानना था कि समाज में बेरोजगारी शोषण बढ़ाती है। आर्थिक विकेंद्रीकरण के क्रम में भारत की प्रगति के लिए औद्योगिकरण पर बल दिया था, लेकिन आधार कुटीर उद्योग होना चाहिए, लघु उद्योग मध्यम उद्योग होना चाहिए। गांधी के अनुसार सच्चा लोकतंत्र वही है जो जहाँ पर शक्ति का संचालन जनता के द्वारा होता है। यहाँ पे सकारात्मक, नकारात्मक पहलू बताए गए हैं कंक्लूजन के तौर पर कि रासायनिक जैव परमाणु हथियार के युग में अहिंसा का आदर्श बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो गया है। प्रकृति को गांधीवादी दृष्टिकोण से देखने पर वैश्विक तापमान जैसी तापमान जैसी समस्याओं से निपटा निपटा जा सकता है और प्रत्येक व्यक्ति का स्वधर्म अलग है। यदि स्वधर्म का पारंपरिक अर्थ न लें तो हर व्यक्ति की रुचियाँ और प्रतिभा अलग अलग होती हैं। व्यक्ति को स्वधर्म के अनुसार ही काम करना चाहिए, अर्थात रुचि और प्रतिभा के अनुसार काम करना चाहिए। इससे रोज़गार से असंतुष्टि की समस्या दूर हो जाएँगी और शक्ति का वितरण सामाजिक संस्था, मीडिया, व्यक्ति, अन्य संस्थाओं में भी किया जाना चाहिए। नकारात्मक तो पूंजीवादी टाइम चल रहा है आज का, एक स्वीकृत अर्थव्यवस्था है है ना। एल जो एलपीजी नाइन्टी के टाइम पे अपन ने एडॉप्ट की थी। इस दौर में गांधी जी के दिखाए गए मार्ग पर चलना चाहें तो विकास के दौर में बहुत पीछे रह जाएँगे और वैश्वीकरण के दौर में स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था का मार्ग अव्यवहारिक है। आज किसी रूप में भी वर्ण व्यवस्था का समर्थन तार्किक रूप से नहीं किया जा सकता है, गलत हैगा। अराजकता का विचार व्यवहारिक अप्रासंगिक प्रतीत होता है। सर्वोच्च सुख की अवधारणा के बारे में देखते हैं कि व्यक्ति के जीवन का उद्देश्य आंतरिक या आत्मिक विकास होना चाहिए। सर्वोच्च सुख की अवधारणा नव वेदांत पर आधारित है। गांधी जी का मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति में ईश्वर का अंश विद्वान है, यानी ईश्वर सर्वव्यापी है।
अपने स्वधर्म के अनुसार जीते हुए व्यक्ति को अपने भीतर निहित ईश्वरीय संभावना का पूर्ण विकास करना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति का स्वभाव अलग है, इसलिए सभी के आत्मिक विकास का रास्ता भी अलग होगा। कोई व्यवस्था सभी को एक ही ढांचे में बांध लेना चाहती है तो वह अनैतिक है, क्योंकि वह व्यक्ति के सर्वधर्म का सम्मान नहीं करती। इस बिंदु पर गांधी जी जातिवाद हो जाते हैं। आमतौर पर व्यक्तिवादी और समाजवादी विरोधी शब्द हैं, पर गांधी दोनों वर्गों में शामिल हैं। गांधी समाजवादी हैं, सभी साधन समाज के हैं और जरूरतों के अतिरिक्त शेष संसाधन समाज के हित में होना चाहिए। व्यक्तिवाद के तौर पर देखा जाता है तो प्रत्येक व्यक्ति का विशिष्ट व्यक्तित्व या स्वधर्म होता है, उसको मानते भी हैं और उससे वह दबावों से मुक्त होकर अपने विशिष्ट या धर्म के अनुसार आत्मिक विकास करना चाहिए उनको। गांधी जी ने अपने सर्वोच्च शुभ की अवधारणा में मानवीय विकास और स्वतंत्रता और सामाजिक प्रगति के मध्य संतुलन की स्थापना की है। सात सामाजिक पाप हैं, जैसे कि सिद्धांत के बिना राजनीति, सिद्धांत के बिना राजनीति, काम के बिना धन, विवेक के बिना सुख, चरित्र के बिना ज्ञान, नैतिकता के बिना व्यापार और मानवता के बिना पूजा, विकास सॉरी और त्याग के बिना पूजा। सिद्धांत के बिना राजनीति, काम के बिना धन, विवेक के बिना सुख, चरित्र के बिना ज्ञान, नैतिकता के बिना व्यापार, मानवता के बिना विकास और त्याग के बिना पूजा। इस सात पाप के बारे में चर्चा की गई है। ग्यारह वचन बताए गए हैं कि अहिंसा, सत्य, अस्ति, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये पांच तो कॉमन ही है। चाहे तो आप महावीर के बारे में देखिए, चाहे महात्मा बुद्ध के बारे में देखिए, चाहे महात्मा गांधी जी के बारे में। पांच जो सत्य है वो कॉमन ही रहते हैं, अहिंसा, सत्य, अस्ति, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। गांधी जी ने छह और बताए हैं, सरीश्रम, अव अश्वधा, अश्वधा, सर्वत्र सर्वत्र भवर्जना, सर्वधर्म संभव, स्वदेशी और स्पर्म स्पर्श भावना, यानी अनटचेबिलिटी को दूर करना है, स्वदेशी अपनी अपने देश में बनी चीजों को ही अपनाना है, स्वदेशी, इक्वलिटी ऑफ ऑल रिलीजन, सर्वधर्म संभव, सर्वधर्म समानता, ठीक है, फियरलेस यानी भय से मुक्त होना है, सर्वत्र भयावर्जना, कंट्रोल ऑफ द पैलेट, अशोधा, इस टाइप से ग्यारह इनके क्या हो जाते हैं, वचन हो जाते हैं।